नमस्कार दोस्तों, namaste KYP यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं केवाईपी सेंटर रिन्यूअल के बारे में। तो इस वीडियो में बताएंगे KYP सेंटर रिन्यूअल kya hai और कब कब रिन्यूअल किया जाता है। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि बीएसडीएम के द्वारा एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें लिखा गया है extension of centre renewal process 2021। उसके आगे लिखा है dear KYP SDC, all process date has been extended for centre renewal process 2021 for KYP and KYP P and E course. आपको बता दूं कि kyp प्रत्येक वर्ष kyp का रिन्यूअल कराती है। तो kyp course जो चला रहा है उसका भी रिन्यूअल इस बार होने वाला है, जिसका जिसका होने वाला है उनको करना है। और KYP P and E course है उन लोगों को भी अपना KYP P and E course का रिन्यूअल कराना है। तो उसका स्टार्ट डेट है वो 30 सितंबर 2021 से स्टार्ट है। और रिव्यू टर्म्स कंडीशन जो है आप यहाँ व्यू पे क्लिक करके पढ़ सकते हैं, वो भी सितंबर 30 तारीख से है। और declare computer hardware through worm software सितंबर 30 लिखा हुआ है। आगे के नोटिफिकेशन में दिया है don't forget to click on click to advance to next step button after successfully uploading and approval of server and all client machine. यानी जिस सेंटर पे 21 क्लाइंट होता है, यानी एक सर्वर होता है और 20 जो क्लाइंट होता है यानी कंप्यूटर होता है, उसका सारा अप्रूवल डालना है और बताना है जी हमारे पास इतना क्लाइंट अभी चल रहा है। अगर उसमें से कम चल रहा है तो उसको उतना कम बता करके ही बताना होगा। आगे बता रहे हैं पाथ व्यू, उसके बाद बता रहा है click here to save and next step button. यानी आपको अपने KYP सेंटर का सारा डाटा अपलोड करने के बाद click here to save and next step पे क्लिक करना है। तो ये सारी चीज़ कैसे करेंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको सोलर लॉगिन करना होगा और वहाँ पे नेटवर्क में जाना होगा, उसके बाद ऑपरेशंस में, उसके बाद व्यू अप्लाई EOI पे, उसके बाद आपको क्लिक करना होगा KYP SDC renewal process 2021 पे। उसके बाद उस पर आपको चेक करना होगा सर्वर और ऑल क्लाइंट अप्रूव्ड हुआ है कि नहीं। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको click here to advance to next step पे क्लिक करना होगा। इतना करने के बाद आपको फिर से आना होगा पाथ टू व्यू पे और click here to save and next step पे क्लिक करके आप अपना सारा डाटा अपलोड कर देंगे। इस तरीक़ा से आपका KYP सेंटर जो है रिन्यूअल हो जाएगा फिर से। आपको मालूम होना चाहिए कि प्रत्येक वर्ष KYP course से संबंधित जितने भी सेंटर है वो सारे को प्रत्येक वर्ष रिन्यूअल करना पड़ता है और इस तरीक़ा से आप रिन्यूअल करते हैं, वरना आपका सेंटर बंद हो जाएगा। तो इस तरीक़ा से जिस भी सेंटर का एक साल पूरा हो गया है उनको फिर से अपना सेंटर रिन्यूअल करना होगा और अप्रूव्ड करना होगा, वरना सेंटर क्लोज हो जाएंगे। तो आप अपना सेंटर रिन्यूअल करना चाहते हैं तो अपना सेंटर रिन्यूअल कर ले और सेंटर रिन्यूअल करने के बाद फिर से अपना KYP सेंटर चलाए। इस तरह से आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।